वन, मैं हूं अल्पना। हमारे चैनल Alpana Maushmi में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूं तिल मावा के लड्डू। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में काफ़ी स्वादिष्ट, यह बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होता है। तो फिर चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तिल मावा के लड्डू बनाने के लिए हमें चाहिए तिल या सफ़ेद तिल है, आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। आप इसे किसी भी ग्रोसरी स्टोर से ले सकते हैं। तो तिल मैंने लिया है यहाँ पे दो कप। अगर आप इसे ग्राम में मापें तो यह आधा के जी है, यानी कि 500 ग्राम। तो तिल हमारा बहुत ही अच्छा है, बिल्कुल साफ़ है। अगर आपको इसमें थोड़ी सी भी गंदगी दिख रही हो तो आप इसे अच्छी तरह साफ़ कर लें। तिल को हमें रोस्ट करना है तो इसे मैंने पैन में डाल दिया है। तो चलिए इसे गैस पे चढ़ा देते हैं। अभी मैंने फ्लेम को मीडियम किया है। जब एक बार पैन अच्छी तरह गर्म हो जाए उसके बाद हम फ्लेम को लो कर देंगे। तिल को हमें लो फ्लेम पे भूनना है ताकि यह अच्छी तरह भुने। अगर आप इसे ज़्यादा भून देंगे तो तिल में कड़वापन आ जाएगा। तो धीरे धीरे तिल का जो कलर है वो चेंज होने लगा है। देखिए बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है, पर अभी तिल हमारा अच्छे से भुना नहीं है तो इसे हमें लो फ्लेम पे ही भूनना है दो से तीन मिनट के लिए। जैसे जैसे तिल भुनेगा वैसे ही इसमें क्रैकल की आवाज़ आने लगेंगे। तो तिल हमारे यहाँ पे भुन गया है, बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है। अब इसे हमें और ज़्यादा नहीं भूनना है, तो यह बिल्कुल परफेक्ट है। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है और इसे आप तुरंत किसी दूसरे बर्तन में निकाल लें। इससे जो नीचे वाला तिल है वो जलेगा नहीं। अगर आप इसे पैन में ही छोड़ रहे हो तो आप उसे लगातार चलाते रहें जब तक कि हल्का से यह ठंडा ना हो जाए। अब हमें मावे की तैयारी करनी है, तो मैं यहाँ पे इंस्टेंट मावा बना रही हूँ। दूध लिया है मैंने एक कप, यह गाय का दूध है। जब दूध हल्का सा गर्म हो जाए इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर। तो आप मिल्क पाउडर किसी भी ब्रांड का ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे अमूल्य का मिल्क पाउडर लिया है। तो मिल्क पाउडर मैं डाल रही हूँ डेढ़ कप के करीब। जब दूध हल्का सा गुनगुना रहे तभी आप मिल्क पाउडर डालें। तो मैंने यहाँ पे टोटल डेढ़ कप मिल्क पाउडर डाल दिया है। अब इसे मैं अच्छे तरह मिक्स करना है। आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें बेल आइकन के साथ और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिल्क पाउडर को हमें इस तरह से मिक्स करना है। इसमें छोटे छोटे लम्स दिख रहे हैं तो इसकी बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं है, बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये अच्छे से मिल जाएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ घी डेढ़ चम्मच।
घी डालने से इसमें चिकनाई आ जाती है। वैसे घी डालना यहाँ पे टोटली ऑप्शनल है, अगर आप नहीं चाहते हो तो ना डालें। धीरे धीरे यह थिक होना शुरू हो गया है, यह खुद ही मावा के फॉर्म में आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने फ्लेम को मीडियम कर दिया है। अब हमें इस तरह से इसे चल, लगातार चलाते हुए पकाना है ताकि नीचे तले से लगे नहीं। वैसे यह मावा बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। इसे बनाने में दो से तीन मिनट का ही टाइम लगता है। तो ये देखिए धीरे धीरे गाढ़ा होना शुरू हो गया है, मतलब कि यह मावा की कंसिस्टेंसी में आ गया है। अब मैंने फ्लेम को थोड़ा सा हाई कर दिया है, मतलब कि थोड़ा सा बढ़ा दिया है, मतलब कि यह लो टू मीडियम फ्लेम पे है। तो ये हमारा मावा बनकर तैयार हो गया है। अब मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। अब हमें मावा को हल्का सा ठंडा होने के लिए छोड़ देना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं रखना है। उसके बाद इसमें हम गुड़ को डालेंगे। तो मावा हमारा काफ़ी हद तक ठंडा हो गया है। तो चलिए इसमें डाल देते हैं गुड़। तो गुड़ लिया है मैंने एक कप। आप गुड़ को इस तरह से तोड़ लें तो इससे आसानी से यह मिल जाता है, घुल जाता है मावे में। आप एक बार इस तरीके से यह लड्डू बनाकर देखिए, बहुत ही टेस्टी बनता है और खाने में तो बहुत ही शानदार है ये। तो आप इस मकर संक्रांति इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, या ऐसे भी अगर आपको खाने का मन करे तो आप इसे आसानी से बनाइए और खाइए। अब गुड़ को हमें इस तरह से मिक्स करना है। तो मावा हमारे यहाँ पे काफ़ी ठंडा हो गया है, तो मैंने फ्लेम को ऑन कर दिया है और गुड़ को हमें लो फ्लेम पे ही मिक्स करना है। तो ये हमारा गुड़ मिक्स हो गया है मावे में। अब इसमें डाल देते हैं तिल को। आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा मूंगफली भी डाल सकते हो, वैसे मूंगफली डालना यहाँ पे टोटली ऑप्शनल है। अब हमें तिल को अच्छी तरह मिक्स करना है। फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है। जब हल्का सा यह गुनगुना रहे तभी हम लड्डू बनाएंगे। काफ़ी गर्म है क्योंकि मैंने गैस ऑन करके गुड़ को पिघलाया था। अब मैं इसमें डाल रही हूँ किशमिश। अगर आपके पास और भी ड्राई फ्रूट्स हो तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो, वैसे किशमिश बेस्ट है। अगर आप और चीज़ डालोगे तो यह कड़क हो जाएगा। किशमिश काफ़ी सॉफ्ट होता है। मैंने इसमें थोड़ा सा इलायची भी डाला था। तो लड्डू बनाने से पहले आप हाथों को पानी से ग्रीस कर लें। आप ऑयल से ग्रीस कभी भी ना करें क्योंकि यह काफ़ी गर्म रहता है, तो हो सकता है आपके हाथों पे चिपक जाए। तो इसीलिए ये जो लड्डू है इसे बनाने से पहले आप अपने हाथों को पानी से धो ज़रूर लें, मतलब कि पानी से पोंछ लें हाथ को। और हमें इस तरह से लड्डू बनाने हैं।
बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच लिया है और इसे मैं इस तरह से हल्के हाथों से ही प्रेस करना है, बहुत ज़्यादा दम नहीं लगाना है। तो ये हमारा दूसरा लड्डू भी बनकर तैयार हो गया है। तो बाकी सभी लड्डुओं को हमें इसी तरह से बना लेने हैं। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से बन गया है। तो ये हमारा तिल मावा का लड्डू तैयार है। अभी काफ़ी गर्म है, जब हल्का से ठंडा हो जाए तभी इसे हम सर्व करेंगे। बहुत ही टेस्टी लड्डू बना है, तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप इसे इस मकर संक्रांति पर ज़रूर बनाएं। होप सो आपको हमारा वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। Thank you.